हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं आई ई एक्स से related, Indian Energy Exchange Limited. देखिए, आपने देखा होगा, मैंने शायद बहुत टाइम पहले इसकी वीडियो बनाई थी और मैंने बताया भी था कि जब इसका टाइम आएगा ना तब उस टाइम इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड बातें करेंगे। अभी इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड बातें करने का उस टाइम कोई मतलब नहीं था, है ना, क्योंकि शेयर में किसी भी तरीके का कुछ भी हो सकता था और मुझे मूवमेंट शायद दिखाई नहीं दे रही थी। और 10 20 30 रुपए के लिए मूवमेंट देखना और वो भी साल दो, डेढ़ साल दो साल में, वो कोई मेक सेंस करता नहीं है, तो इसलिए मैंने वीडियो नहीं बनाई। बट आज मैं इससे रिलेटेड वीडियो बना रहा हूँ, कुछ फैक्ट्स से रिलेटेड बातें करेंगे और जितनी भी मुझे नॉलेज है STOCK MARKET की, जो मुझे चार्ट पढ़ना आता है, जो मैंने यहाँ पर सीखा है, ठीक है ना, ओवर द ईयर, उससे रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करेंगे यहाँ पर। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे और जानेंगे, बट उससे पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, IAMSMALLCAPINVESTOR channel को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट करिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें, बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें और चीज़ों को सीखने पे फोकस करें। चीज़ों को सीखने पे फोकस करेंगे तो आज नहीं तो कल यहाँ पर पैसा बनेगा और आपको समझ में आएगा कि आई एक्स से रिलेटेड हमने पहले क्यों बा, बात नहीं करी, आप आज ही क्यों बात कर रहे हैं, वो सब चीज आपके माइंड में आएगी, समझ में आएगी और आप भी उसी तरीके से काम कर पाएंगे। तो वीडियोस जाके देखिए, वहां पर सीखने को मिलेगा और 8 मिनट की वीडियो में ज़्यादा बातें नहीं हो सकती, इसलिए हमने COURSE भी कर, लॉन्च कर रखा है कि आप हमारा COURSE भी ज्वाइन कर ले ताकि हम, हम यहाँ पर आपको सिखा भी सके और थोड़ा सा फायदा हमारा भी हो सके। तो double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, ये क्यों के आंसर आपको मिलेंगे। Risk reward ratio, risk management, सब कुछ आपको पता चलेगा। पच्चीस हजार रुपए का COURSE है, 3 मंथ्स की hand holding, strategy use in stock market, online notes, सब कुछ दिया जाएगा। एक बार COURSE कंप्लीट हुआ, आंख बंद करके बस केवल वो पढ़िएगा जो मैंने आपको सिखाया है, आपकी नैया पार हो जाएगी STOCK MARKET में। और STOCK MARKET में केवल नैया ही पार करनी है, ये सोचोगे STOCK MARKET का सारा पैसा आपके पास आ जाए, वो नहीं होने वाला, ये आपको ही पता है, मुझे भी पता है। तो इन नंबरों को नोट कर लीजिए, साथ में अगर काम भी करना है तो भी इन नंबरों को नोट करके कॉल मैसेज व्हाट्सअप करके रखिए, है ना, हमें बात करिए, आपके हमारे बीच में जो भी बातें होगी उससे रिलेटेड हम यहाँ पर आगे बढ़ जाएंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, हम बात कर रहे हैं Indian Energy Exchange Ltd की। तो आई ई एक्स की हम बात करें तो यहाँ देखिए, Indian Energy Exchange Limited provides an automated platform infrastructure for carrying out trading in electricity unit units for physical delivery of electricity, है ना। तो यहाँ पर एक एनर्जी का एक्सचेंज है, समझ में आई, एनर्जी का एक्सचेंज है जहाँ पर सारे के सारे लोग, चाहे टाटा हो चाहे अडानी हो, सबको यहीं पर ही आना है और इन्हीं के थ्रू यहाँ पर चीजें काम होती हुई नजर आती है। तो इसी चीज से रिलेटेड ये कंपनी काम करती है। आप जाइए एक बार इनसे रिलेटेड बातें कर लीजिए, देख लीजिए कि किस तरीके से यहाँ पर काम होता हुआ नजर आता है। एक बेहतरीन कंपनी यहाँ पर नजर आती है। बात करें, आगे बढ़ते हैं और जानते हैं तो फाइनेंशियल्स यहाँ देखिए चौदह हजार करोड़ रुपए की कंपनी है, मतलब क्या है कि ये एक स्मॉल कैप कंपनी है। स्मॉल कैप की जब मैं बात करूं तो हमेशा याद रखिएगा कि जब भागता है तो मल्टी बैगर RTURN देगा, बट जब गिरेगा तो उसी तरीके से वो RTURN आधे से ज़्यादा छीन भी लेगा। तो इसलिए सही टाइम पे लेके सही टाइम पे बेचना, सही टाइम पे लेके सही टाइम पे बेचना, वो एक कला है, वो आपको यहाँ पर सीखनी होगी जो हम अपने कोर्स में यहाँ पर सिखाते हैं। बाकी आगे बढ़ते हैं तो यहाँ देखिए 42 का पीई है, इंडस्ट्री का पी 49 का है, तो सस्ता नजर आता है, है ना। यहाँ पर हम बात करें डिविडेंड की तो कंपनी यहाँ पर डिविडेंड भी देती हुई नजर आती है। डेट फ्री शेयर है, ये एक पॉजिटिव चीज है, एक की फेस वैल्यू है, है ना। पहले अगर मैं बात करूं आई एक्स की, बहुत बातें किया करते थे, है ना, तब यहाँ पर बोनस और स्प्लिट नहीं हुआ था और शेयर ने अच्छे खासे RTURN दिए थे, तो हमने भी इस पर्टिकुलर शेयर में यहाँ पर काम किया था। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और जानते हैं तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा। कंपनी के यहाँ पर रिजल्ट और नंबर यहाँ पर देख लीजिए। कंपनी की सेल्स आप देखेंगे लगातार बढ़ रही है, है ना। कंपनी यहाँ पर 121 करोड़ रुपए की पिछले 12 क्वार्टर में हाईएस्ट एवर सेल्स है और ईयरली क्वार्टरली बेस पे भी देखोगे तो सेल्स बढ़ रही है। साथ में देखते हैं कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट, तो आपको समझ में आएगा कि हाईएस्ट एवर ऑपरेटिंग प्रॉफिट है जो कि ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस पे है, अच्छा खासा है। मार्जिन की बात करें, कंपनी के मार्जिन अब अगेन दोबारा पहले अच्छे ही आते थे, बट अब लगातार अच्छे आते हुए नजर आ रही है, ये एक अच्छी बात है। बात करें और चीजों की तो नेट प्रॉफिट भी आप देख सकते हैं 95 करोड़ रुपीस का नेट प्रॉफिट है, हाईएस्ट एवर नेट प्रॉफिट यहाँ पर दिखाई देता है। तो चीजें अच्छी हो रही है धीरे धीरे। ईयरली बेस में यहाँ पर बात करें कंपनी का, ईयरली बेस पे कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा खासा है। नेट प्रॉफिट की बात करें कंपनी का तो यहाँ पर देखिए कहाँ छियासठ करोड़ रुपए का प्रॉफिट था, आज देखिए 341 करोड़ के प्रॉफिट पे कंपनी बैठी हुई है, ठीक है। तो अच्छा खासा कंपनी का क्या है काम है, और वो भी यहाँ पर देखिए ज्यादा नहीं, चार सौ उनचास करोड़ में से 341 करोड़ का प्रॉफिट, ये एक अच्छा खासा प्रॉफिट माना जाएगा, है ना। बात करते हैं और रिजर्व्स की, तो कंपनी के रिजर्व्स लगातार बढ़े, 860 करोड़ रुपए के रिजर्व्स है, बोरोइंग केवल 10 करोड़ रुपए की है। साथ में बात करें 1300 करोड़ रुपए का यहाँ पर इन्वेस्टमेंट है। कैश की बात करें 185 करोड़ का कैश है, पॉजिटिव कैश फ्लोज नजर आते हैं। और साथ में यहाँ पर देखोगे तो एफ आई की जो होल्डिंग है ना लगातार कम हुई है इस बार। यहाँ पर आप देखिए 36 37 से केवल 10% की रह गई है। डी आई की बात करें, डी आई अपनी होल्डिंग यहाँ पर बीच में यहाँ पर कम करी थी, बट उसके बाद यहाँ पर देखिए लगातार इन्होंने हिस्सेदारी बढ़ाई है, क्योंकि समझ में आता है और चीजें इसी तरीके से चलती है। पब्लिक की बात करें तो पब्लिक यहाँ पर देखिए 31 से 61% हो गई है, है ना। बट पब्लिक में भी आप देखोगे तो किसी ने 7% की, किसी ने 4% की, किसी ने 3.74% की हिस्सेदारी लेके रख रखी है, जो कि यहाँ पर अच्छी बात है, ठीक है। अब बात करें और चीजों की तो कब यहाँ पर देखिए कहाँ दो, दो लाख और 4 लाख लोग हुआ करते थे, अभी यहाँ पर <clears throat> पंद्रह लाख रह गए हैं। बीच में ये जो पर्टिकुलर चीज थी ये सत्रह सत्रह लाख रुपए तक यहाँ पर जो शेयर होल्डर थे वो केवल अभी पंद्रह और सोलह लाख तक हो गए, मतलब कम हो गए हैं। वो कम कैसे हो गए? वो कम इसलिए हो गए हैं क्योंकि यहाँ पर शेयर इतने टाइम से चला नहीं है, और जब चलता नहीं है ना तो क्या होता है, बहुत टाइम तक पहले वेट किया जाता है, जब वेट करते हैं तब चीज़ें चलती नहीं है, जब चलती नहीं है वो बेच देते हैं और पता चलता है कि उसके एक महीने बाद या अगले दिन या फिर कुछ दिनों बाद यहाँ पर शेयर चलता हुआ नजर आता है और पैसे डबल हो जाते हैं। तो यही मार्केट का असूल है और ऐसे ही मार्केट चलती है, तो इसलिए आपको चीज़ों को समझना है। साथ में देखिए mutual fund, SBI mutual fund 26 अप्रैल को बत्तीस लाख इकसठ हजार क्वांटिटी, ठीक है। एसबीआई म्यूचुअल फंड 8 अप्रैल को इक्कीस लाख अस्सी हजार क्वांटिटी, एसबीआई म्यूचुअल फंड 20 फरवरी को अट्ठानवे हजार क्वांटिटी। तो यहाँ पर देखिए खरीदारी शुरू हो गई है, ठीक है ना, अच्छी खरीदारी यहाँ पर होती हुई नजर आ रही है। साथ में ब्लॉक डील्स देखना चाहते हैं, बाइंग सेलिंग वो यहाँ पर होती ही रहती है, और भी चीज़ें देखनी है तो वो यहाँ पर देख सकते हैं। अब बात करते हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर हम चार्ट से रिलेटेड बातें करते हैं, बट इससे पहले रिक्वेस्ट है, IAMSMALLCAPINVESTOR channel को SUBSCRIBE करें, बेल आइकन को हिट करें, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें, वीडियोस देखिए, सीखिए, इन नंबरों को नोट करके सीख सकते हैं और हमारे साथ काम कर सकते हैं। और सबसे मेन की बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें और चीज़ों को सीखने और, और समझने की कोशिश करें, ठीक है ना। अब और यहाँ पर देखिए ये जो आई एक्स है ना, कहीं ना कहीं कभी-कभी यहाँ पर गवर्नमेंट का जो रेगुलेशंस है ना वो यहाँ पर इस पे कभी ना कभी हावी होता हुआ नजर आता है, तो इस वजह से शेयर में थोड़ी बहुत बीच में इशू भी आता रहता है, तो उस चीज़ को भी समझना है। बट यहाँ पर देखिए स्टेजेस होती है, यहाँ पर ये स्टेज वन थी, स्टेज वन के बाद टू चालू हुई, ये थ्री थी और थ्री के बाद यहाँ पर फोर चालू हुई, फोर के बाद ये कंसोलिडेशन फेज से यहाँ पर ये शेयर निकलता हुआ नजर आ रहा है। आप यहाँ पर देख पा रहे होगे एसबीआई म्यूचुअल फंड ने अच्छी खासी बाइंग यहाँ पर शुरू कर दिया है, तो कहीं ना कहीं ये पॉजिटिव फिगर है और पॉजिटिव चीजें हैं। अब क्या कर सकते हैं, अब किसी का विजन अगर बड़ा है, है ना, किसी का विजन बड़ा है, क्योंकि अभी भी अगर मैं बात करूं तो अभी मुझे ये शेयर भागता हुआ दिखाई दे रहा है, बट ये नहीं है कि कल से भागना शुरू हो जाएगा एक महीने से, यहाँ पर अब थोड़ा सा टाइम लग सकता है, बट मुझे लगता है इस साल में ये चलना शुरू होने के बाद अच्छे खासे RETURN भी दे देगा इस, इस साल के अंदर अंदर। बट मेरे कहने पर और किसी के कहने पर लेना नहीं है, मैंने अभी किसी को यहाँ पर बताया भी नहीं है ये शेयर, मैंने कि आपके साथ शेयर किया जाना चाहिए ये शेयर। तो यहाँ पर देखिए गिरावट हुई, कंसोलिडेशन हुआ, है ना, थ्री सी पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ और ब्रेकआउट के बाद यहाँ पर आप देखोगे तो एक अच्छा खासा गैप अप भी मिलता हुआ नजर आया। मुझे अब क्या नजर आता है, मुझे नजर आता है जैसे ये शेयर एक सौ पैंसठ के ऊपर निकलेगा, सबसे पहले ये शेयर कहाँ पर जाता हुआ नजर आ रहा है, एक सौ इकहत्तर, और फिर उसके बाद एक सौ सतहत्तर की तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है, और एक सौ सतहत्तर ये जैसे ही यहाँ पर क्रॉस करेगा, ठीक है ना, मेन तो यहाँ पर एक सौ इकहत्तर का लेवल है, एक सौ इकहत्तर को क्रॉस करेगा, धीरे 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 आपको समझ में भी नहीं आएगा कि ये शेयर कब यहाँ पर धीरे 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 चल चल के चल चल के चार पाँच छः महीने में यहाँ पर तीन सौ सत्रह रुपये तक का भाव यहाँ पर आता हुआ दिखाई दे सकता है, जो कि यहाँ पर लगभग लगभग कितने परसेंट के RETURN होते हैं, वो होते हैं लगभग पचानवे परसेंट के RETURN, है ना। और अगर ये RETURN एक साल में मिल जाते हैं तो काफ़ी अच्छे RETURN माने जाएंगे। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है। ये ट्रेडिंग के मतलब का भी स्टॉक है नहीं, ये है केवल अब इन्वेस्टमेंट के पर्पस का। और यहाँ पर शायद अब एक मूवमेंट आ सकती है, ये शेयर कभी भी यहाँ पर मूव करना शुरू कर सकता है, तो मुझे लगा आपको बताना चाहिए, तो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। मेरे पास ये शेयर नहीं है, मैंने कभी इन्फॉर्म भी नहीं किया, तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करके यहाँ पर देख सकते हैं शेयर से रिलेटेड, और COMMENT कर सकते हैं, क्वेरी पूछ सकते हैं, नंबर को नोट कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं और COURSE की इंक्वायरी कर सकते हैं और साथ में काम भी कर सकते हैं। So thank you so much, God bless.